नमस्कार, Prime News24 में आपका स्वागत है। मैं हूं अग्रिमा जादौन। चंद्र ग्रहण 2020 30 नवंबर को लगेगा साल का अंतिम चंद्र ग्रहण। यह चंद्र ग्रहण 4 घंटे 21 मिनट का होगा। कई मामलों में होगा विशेष। इस साल का अंतिम चंद्र ग्रहण 30 नवंबर को लगेगा। यह चंद्र ग्रहण कई मामलों में विशेष होगा। इस दिन कार्तिक पूर्णिमा का भी पर्व मनाया जाएगा। इससे चंद्र ग्रहण का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। ज्योतिषियों का कहना है कि सोमवार को लगने वाला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है, इसलिए इस बार सूतक नहीं लगेगा। इस ग्रहण को आंखों से भी देखा जा सकता है। ज्योतिषाचार्य पंडित विष्णु प्रसाद भट्ट ने कहा कि चंद्र ग्रहण हिंदू कैलेंडर के अनुसार कार्तिक शुक्ल की पूर्णिमा तिथि को लगने जा रहा है। पंचांग के अनुसार इस दिन रोहिणी नक्षत्र रहेगा। आमतौर पर ग्रहण से 9 घंटे पहले सूतक लग जाता है, लेकिन इस चंद्र ग्रहण में सूतक नहीं लगेगा। कहा है कि जब उपक्षाया ग्रहण लगता है तो इसके सूतक काल को मान्य नहीं माना जाता। सूतक काल पूर्ण ग्रहण में मान्य होता है। साल का अंतिम चंद्र ग्रहण 4 घंटे 21 मिनट का होगा। ज्योतिषाचार्य ज्ञानेंद्र पांडे और आचार्य डॉक्टर सुशांत सिंह राज ने बताया कि चंद्र ग्रहण भारतीय समयानुसार दोपहर एक बजकर दो मिनट पर शुरू होगा। Prime News24 के लिए शैलेंद्र तिवारी की रिपोर्ट।